अवैध हथियारों की हेराफेरी करने वाले आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया है। इसकी जानकारी पुलिस अधीक्षक शैलेंद्र सिंह चौहान ने रविवार को प्रेस वार्ता के माध्यम से दी। पुलिस अधीक्षक चौहान के निर्देशन में जिले में अवैध हथियारों के परिवहन, क्रय विक्रय करने वाले आरोपियों के लिए विशेष अभियान चलाया जा रहा है। इस दौरान अवैध हथियारों की हेराफेरी व निर्माण के संबंध में सूचना प्राप्त होने पर अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक जितेंद्र सिंह पवार, भीकनगांव एसडीओपी राजाराम अवासिया के नेतृत्व में थाना भीकनगांव पुलिस द्वारा बड़ी कार्रवाई की गई है। गत शनिवार को देहात भ्रमण के दौरान मुखबिर से सूचना प्राप्त हुई कि दो सिकलीगर ग्राम सिगनूर की ओर से एक motorcycle Hero H F deluxe बिना नंबर की लेकर सिगनूर से टेमरनी होते हुए ललनी गांव तरफ आ रहे हैं। मुखबिर की सूचना पर भीकनगांव थाना प्रभारी संतोष सिसोदिया एवं गठित टीम ग्राम ललनी ने प्रतीक्षालय के पास पहुंचे। इस दौरान पुलिस को बिना नंबर की मोटरसाइकिल आती दिखाई दी, जिस पर दो सिकलीगर बैठे थे। पुलिस ने मोटरसाइकिल को रोककर चालक से नाम व पता पूछने पर अपना नाम बलवीर सिंह पिता शिवदान सिंह सिकलीगर निवासी सिगनूर बताया एवं मोटरसाइकिल पर पीछे बैठे व्यक्ति जो दोनों पैरों से अपंग था, सिकलीगर के हाथ में कपड़े की हरी रंग की थैली थी, जिसके अंदर तीन नग देसी पिस्टल रखी मिली। उसने अपना नाम बलदेव सिंह पिता शिवदान सिंह सिकलीगर निवासी ग्राम सिगनूर बताया। मोटरसाइकिल चलाने वाले सिकलीगर की मोटरसाइकिल के हैंडल में एक प्लास्टिक का सफेद रंग का थैला टंगा दिखा, जिसकी तलाशी लेने पर थैले में से पांच नग देसी पिस्टल मिली। देसी पिस्टलों एवं बिना नंबर की मोटरसाइकिल के बारे में पूछने पर पिस्टल कट्टे स्वयं के द्वारा घर पर बनाना व मोटरसाइकिल अपने काका के लड़के राकेश से मंगा कर लाना बताया। देसी पिस्टल बनाने, रखने एवं ले जाने के संबंध में आरोपियों से पूछने पर लाइसेंस नहीं होना बताया। दोनों आरोपी बलवीर सिंह सिकलीगर व बलदेव सिंह का यह कृत्य अपराध धारा 25 ए आर्म्स एक्ट का पाया जाने से आरोपियों के विरुद्ध थाना भीकनगांव में तीन सौ चौंतीस बटा दो हजार बीस धारा 25 ए आर्म्स एक्ट का अपराध पंजीबद्ध कर अनुसंधान में लिया गया। आठ देसी पिस्टलों की कीमत एक लाख बीस हजार रुपए है। आरोपियों के घर की तलाशी पर अवैध पिस्टल कट्टे बनाने वाली सामग्री भी बरामद की गई है। दोनों आरोपियों को रविवार को न्यायालय में पेश किया गया। कार्रवाई में थाना प्रभारी संतोष सिसोदिया, सौनी रमेश पवार, आर भरत मिलन, आर शेख सुमीर, मुकेश ज्ञान सिंह, राहुल व आर पंकज का विशेष महत्वपूर्ण योगदान रहा। खरगोन से सादिक मिर्जा की रिपोर्ट।